नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों सबसे बड़ी अपडेट हम आपके लिए लेके आए है स्कूल व्याक्यता भरती 2018 फाइनल रिजल्ट को लेकर शिक्षा मंत्री गोविन सिंग डोटा सर का बयान अब यह भी का यह अपडेट है दोस्तों चलिए दोस्तों देख लेते हैं शिक्षा मंत्री गोविन सिंग डोटा सर का क्या बयान था और कब तक रजल्ट जारी होने की बात बताए गई है तो देखे दोस्तों क्या अपडेट है इसकुल व्यक्ता बढ़ती परिक्षा का प्रिणाम जल्द पांच अजार पदो पर संपन हुई थी भढ़ती परिक्षा तीन से तेरा जनुवरी को आईजित हुई थी परिक्षा आरपेसी आज से जारी कर सकता है परिणाम मंत्रिक गोविन सिंग डोटा सर ने सोचल मीडिया पर सेर की पॉस्ट ये देखे दोस्तो अभी फ़स्ट इंडिया न्यूज राजस्तान के अभी अभी ट्वीट किया हुए है गोविन सिंग डोटा सर का ये बयान है उन्होंने कहा है कि 3 से 13 जनवरी को आईजित परिशा का परिणाम आज के दिन जारी कर दिया जाएगा इसके अलावा उनके ओपिशेली साइट पे चलते है गोविन सिंग डोटा सर की ट्वीट अकाउंट के ओपर चलते है देखते है ये देखे दोस्तों तीन से तेरा जनर दोजार बीस को पांच जार पदो पर संपन्न हुई स्कूल व्याक्यता भरती परिक्षिया दोजारा के परिनाम के संबंद में RPSC Chairman साब से बात हुई है परिनाम सिक्र जारी होंगे यता संभव आज से ही सभी विसमयों के परिनाम आज से ही जारी उना सुरू हो गया है दोस्तों में कमेंट्स कर सकते हैं हम कमेंट्स का रिपलाई जरूर करेंगे धन्यवाद दोस्तों जय हिंद जय भारत